एपल ने आपके आईफोन के लिए एक नया अपडेट रिलीस कर दिया आईए 17.1.1 और बहुत छोटा सा अपडेट है 24 आर्स अल्मोस्ट हो चुके हैं मैं भी टेस्टिंग कर चुका हूं और आप लोगों को कुछ शेयर करना चाता हूं इस अपडेट के बारे में सबसे पहल में पर्टिकुलरली BMW के अंदर तो फोन जो है वायर्लेसली चार्ज नहीं हो रहा था कुछ NFC चिप का एशु था जो कि आपल ने यहां पर सॉल्फ कर दिया है एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट बग वह है लॉग स्रीम पर जो विजट आप है वो करेक्ट इंफरमिशन डिस 24 hours का टेस्स कर लिए और आप लोगों को मैं रिव्यू दे रहा हूं बात करता है कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई तो कोई भी ऐसी प्रॉब्लम अभी तक नहीं आई है चाहे वह ग्रीन स्कीन हो या कुछ भी मैं अपने आइफोन 13 पे भी अपडेट कर लिया और आप लोग इसली शॉप कर सकते हो festive 15 आपको code यूज करना है और हम लोग 24 hours के अंडर अंडर आपको जो है आपका product dispatch कर देंगे तो आप लोग जो है शॉप कर सकते हो केस गया की बात तो हुए लेकिन Apple ने भी सोचा एक और दिवाली offer निकाल दे और iPhone 14 अगर आप पर्चेस कर तो आपको Airpods half price पे मिलने वाले है वैसे तो Apple को free करना चाहिए था या माला 14 और Airpods 3 अब इतने पुराने हो गए है तो आपको कुछ एक अच्छा offer free वाला देना चाहिए था बढ़े हम आपको Airpods 3 जो lightning charging case वाले है वो अब मिलेंगे 9950 के और जो Airpods 3rd generation है max safe charging case वाला वो है 10,950 का और Airpods Pro 2nd generation USB-C वाले है वो आपको मिलेंगे 14,950 तो यह जो Apple का दिवाली offer है मिरको अच्छा लगा है सच कोई problem नहीं है आप Apple store पे जाके या फिर online purchase कर सकते हो और आप यहां पे जो है कुछ additional भी कर सकते हो अगर आपको Airpods में करना है कुछ upgrade करना है तो उसे साब से Apple आपके ल अरजी है बट अगेन एक अच्छो ओफर है आप लोग जो है इसको ले सकते हो बसीत मेरी आज की वीडियो इस वीडियो को लाइक करना चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर देना और इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को फॉलो करते रहो तो मैं मिलता हूँ आप